तेजस्वी यादव के समर्थकों ने कांग्रेस को सपोर्ट और समर्थन कर लोकसभा के अंदर चल रहे लगातार जी हाँ विरोध को मजबूत किया है। इसके साथ आज की बड़ी खबर बातचीत होगी कि सीबीआई के जांच के बाद में क्या तेजस्वी यादव की सदस्यता पर भी है बड़ा खतरा, समझने का प्रयास करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत होगी कि बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप पर लगातार कानूनी शिकंजे कसने को लेकर के क्या है सरकार की तैयारी और बिहार पुलिस की तैयारी, करेंगे विस्तार से बातचीत। आज लालू प्रसाद यादव धन हुए जब नातिन गोद में खेली और नातिन का चुकार पुकार सुन लालू प्रसाद यादव आज गदगद नजर आए, खुशी के मारे झूम उठे। इसके साथ आज की बड़ी खबर में बात करेंगे कि किस तरीके से अमित शाह ने 2024 की रणनीतियों को तैयार किया, किन राज्यों में कांग्रेस को हो सकता है खतरा और बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं ने जी हां बिहार विधानसभा के अंदर लगातार विरोध कर सरकार को हिलाने का बड़ा प्रयास। जानेंगे नीतीश कुमार ने किस तरीके से तेजस्वी यादव और साथ ही साथ तमाम लोगों को दी बड़ी सारी बधाई और किस तरीके से इस वक्त राजद के परिवार में खुशी का माहौल है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी अपने ही चाल में उल्टे फंसे, राहुल गांधी की सदस्यता रद्द कराए जाने के बाद में जी प्रधानमंत्री की मुश्किलें बढ़ती नजर आई। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि हमारी ताकत जी हां देखी जाएगी, हम सब मिलकर के 2024 के चुनाव में एक बड़ा संघर्ष करने को लेकर के तैयार हैं। बिहार में कानून व्यवस्था का राज नहीं है क्या? बिहार में एक बार फिर से सरकारें मौन है क्या? नीतीश कुमार कुछ भी बोलने से बच रहे हैं क्या? बीजेपी लगातार मोदी सरकार के द्वारा जो जेडीयू और आरजेडी पर हमले किए जा रहे हैं, इस मामले पर नीतीश कुमार कुछ भी बोलना नहीं चाहते क्या? नीतीश कुमार लोकसभा के अंदर आकर के बड़ा कारनामा कर सकते हैं क्या? नीतीश कुमार देश के वह प्रधानमंत्री बनने की उम्मीदवारी को कर रहे हैं? कई बड़े अन्य सवाल लगातार देखे जा रहे हैं। विजय कुमार सिन्हा ने कल बड़ा आरोप लगाते हुए कहा था कि देखिए वैसे तो बिहार के तमाम अन्य राज्यों को लेकर के बातें की जाती है, लेकिन बिहार में किस तरीके से लोकतांत्रिक व्यवस्था का हनन किया जाए। देखिए जब हम स्पीकर पर लगातार सवाल कर रहे हैं, हम स्पीकर से सवाल पूछ रहे हैं, हम सत्ता पक्ष से सवाल पूछ रहे हैं, हम अपहरण मामले में सवाल पूछ रहे हैं, हम डकैती मामले में सवाल पूछ रहे हैं, चोरी डकैती और अन्य तमाम मामलों में जब सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, तो ऐसे में यह मामले पर सरकार कुछ भी बोलने से वंचित रहना चाहती है। सरकारों को बेहतर ढंग से पता है कि अगर इस पर कुछ भी बोला गया तो मामले में लगातार हमें फंसते हुए देखा जाएगा। शायद इसीलिए इस मामले का लगातार कई अन्य तरीकों से उद्भेदन किया जा रहा है। इधर देश के अंदर लगातार राहुल को लेकर चर्चा तो हो ही रही थी और दूसरी तरफ नीतीश कुमार को लेकर के चर्चा हो रही है। नीतीश कुमार के करनी और धरनी और इसके साथ साथ कई अन्य चीजों पर चर्चा हो रही है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि नीतीश कुमार एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने बिहार को बदलने का बड़ा प्रयास किया है। वह सीएम रहते हुए और इसके साथ साथ मंत्री रहते हुए उन्होंने बिहार को बदलने के निर्णय और योजनाओं को हमेशा से कार्यरत कर किया है, ताकि वह तमाम बातों को कहा जा सकता है। यह बातों को बड़े ही गंभीरता के साथ कहा जा सकता है कि राहुल ने हाँ जी हाँ राहुल ने नीतीश कुमार को सपोर्ट किया, तेजस्वी ने नीतीश कुमार को सपोर्ट किया तो कुछ तो गुण नीतीश कुमार में है, जिसके कारण देश के बड़े बड़े नेता भी नीतीश कुमार को अपना गुरु स्वरूप मान लेते हैं। ऐसे में नीतीश कुमार जी का मानना है कि बिहार के मुख्यमंत्री रहते हुए बिहार के विकास के लिए वह अपने कामों को बेहतर ढंग से नहीं कर पा रहे थे। शायद इसीलिए राजद में आकर के वह राजद के साथ हाथ मिला करके बिहार के लोगों और तरक्की और विकास के लिए अपने कामों को खुले ढंग से करना चाहते हैं। इधर नीतीश कुमार के सपोर्ट और समर्थन में बिहार के तमाम अन्य समुदाय के लोग समर्थन दे रहे हैं। तो बीजेपी का यह कहना है कि देखिए साहब, ये सब कुछ जो किया जा रहा है वह तो जी हाँ करा धराया है और नीतीश कुमार की स्क्रिप्टेड सरकार ने इस पर अपनी मुहर लगाना शुरू कर दिया है। नीतीश कुमार को स्क्रिप्टेड बताने वाले बीजेपी के नेता आज गंभीर तरीकों से फंस रहे हैं, क्योंकि जनता उन पर विश्वास नहीं कर पा रही है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप को फिलहाल जो है बेऊर जेल से निकाल उन्हें जी तमिलनाडु भेज दिया गया है। और इस मामले पर लगातार लोगों की नज़रें बनी हुई थी। लोगों का पूछना यही था कि आखिर मनीष कश्यप जेल से बाहर कब आएंगे और कब मनीष कश्यप जो है वो लोगों के बीच आ सकेंगे। इस पर हमारी एक रिपोर्ट जो है, आइए आपको समझाने की प्रयास करते हैं। दरअसल बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप लगातार कानूनी शिकंजों में फंसते चले जा रहे हैं। जब वह पटना के एयरपोर्ट पहुंचे तो उन्होंने मीडिया से जी हाँ मुखातिब हुए। मीडिया ज़बरदस्ती घुस उनसे कई बातों को पूछना चाहती थी, मानो जैसे मीडिया मनीष कश्यप को घेर करके तमाम सवाल जवाब को करना चाहती थी, लेकिन मनीष कश्यप ने जो कुछ भी किया वह अपने आप में काफ़ी अद्भुत था। मनीष कश्यप ने कहा कि बिहार पुलिस और तमिलनाडु पुलिस पर मुझे पूरा भरोसा है, इसके साथ साथ भारतीय न्यायालयों पर भी मुझे भरोसा है कि मुझे न्याय मिलेगा। हमें परेशान करने की लगातार कोशिश तो की जा रही है, पर पराजित नहीं किया जा सकता है। सत्य को परेशान खूब किया जा सकता है, पर पराजित नहीं। हमारा तमिलनाडु और हमारा बिहार, जी हाँ, हमारा सब कुछ है। ऐसे में अब माना जा रहा है कि मनीष कश्यप को चार दिनों तक तमिलनाडु पुलिस अपने रिमांड पर ले सकती है। वह तारीख होगा इकतीस तारीख, एक तारीख, दो और तीन तारीख। चार तारीख को बेतिया कोर्ट में मनीष कश्यप को फिर से पेश करना है। ऐसे में मनीष कश्यप के लिए बेतिया लाया जाएगा और उन्हें बेतिया ला करके भी उनसे पूछताछ की जाएगी। इसीलिए इस मामले में कई अन्य राज भी खुल रहे हैं। माना जा रहा था कि मनीष कश्यप किसी बड़े नेता का नाम रखे हुए हैं। एयू की पूछताछ में मनीष कश्यप ने इससे सिरे से इनकार करते हुए कहा कि मैंने किसी भी नेता का नाम रखा ही नहीं, बाहर आने वाली खबरें अफवाह है और गलत हैं। मनीष कश्यप ने साफ तौर पर वह बातों को साफ कर दिए कि वह किसी भी नेता का नाम नहीं रखे हैं और कोई नेता नहीं।
बड़ी खबर निकल बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है राहुल गांधी को लेकर के। राहुल गांधी के लिए आज जम करके दिल्ली में बवाल काटा गया। इधर राहुल गांधी ने कहा कि मैं सांसद में रहूँ या सांसद से बाहर रहूँ, अपने कार्यों का सीधे निर्वहन करता रहूँगा, मैं अपने कार्यों को लेकर के आगे बढ़ता रहूँगा। मुझे सज़ा सुनाया गया है, दो साल की सज़ा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन लोकसभा सदस्यता रद्द कर मोदी सरकार ने यह बताने का प्रयास किया है कि देश में अब कानून का राज नहीं बल्कि तानाशाही का राज है और तानाशाह तरीकों से अपनी तानाशाही दिखाई जा रही है। राहुल के समर्थकों पर आज जबरदस्त लाठियाँ भी भाजी गई। दिल्ली के लाल किला से जी हाँ आपको बता दें कि आ, मार्च निकाला, कैंडल मार्च निकाला। इसी चीज़ को लेकर के दिल्ली पुलिस ने ज़बरदस्त लाठियाँ भी भाजी और अब कहीं ना कहीं राहुल गांधी को कई अन्य मामलों में झटका लगता नजर आ रहा है। राहुल गांधी के मजबूत इरादों पर थोड़ा बहुत पानी फिरता नजर आ रहा है। लगातार यह मजबूत इरादे परेशान करने जैसे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अपनी राय में कमेंट में लिख करके जरूर दीजिएगा क्या आप इसके बारे में क्या सोचते हैं और क्या जानते हैं। बढ़ते हैं एक और बड़ी और महत्वपूर्ण खबर की ओर जो जानना बहुत जरूरी है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त नरेंद्र मोदी को लेकर के। जी हाँ, नरेंद्र मोदी ने बताने का प्रयास किया कि देखिए जो कुछ भी हो पर हमने किसानों के हित में काम किया है, हमने बेरोजगारों के हित में काम किया है, हमने देश के हित में काम किया है और देश के लोगों को समृद्ध बनाने का योजना बनाया है। हमने लोगों को ये कभी भी महसूस नहीं होने दिया कि सरकार उनके लिए कुछ नहीं कर रही है। सरकार हमेशा उनके लिए कुछ ना कुछ करती रहती है, जिसके लिए वो आज भी तत्पर रहे हैं। और ये मोदी सरकार को हिला पाना 2024 में भी बड़ा मुश्किल टास्क है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोगों का मानना है कि वह मोदी सरकार को हिला करके रखेंगे। हालाँकि इस मामले पर लगातार कई अन्य जानकारियाँ भी धीरे-धीरे सामने आ रही हैं, धीरे-धीरे रिपोर्ट सामने आ रहा है, लेकिन मोदी सरकार को हिला पाना, मोदी सरकार को लगातार एक मजबूत इरादों के साथ ताकत दे पाना बड़ा मुश्किल टास्क है। और इसलिए क्योंकि हम बार-बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं क्योंकि लगातार ये चीज़ें खूब देखी जा रही है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बताया कि लालू परिवार को फंसाने का षड्यंत्र और साजिश रचा गया है। बंद कमरों में लालू प्रसाद यादव के परिवार के तमाम सदस्यों को परेशान करने की कोशिश करने का षड्यंत्र और साजिश रचा गया है, पर जेडीयू न आरजेडी यह गठबंधन अटूट है, यह गठबंधन नहीं टूटेगा। इस गठबंधन में आने से पहले कई मर्तबा चीज़ों की जाँच कर ली गई है और जो लोग निर्दोष हैं उन्हें भी ये लोग फंसाने की कोशिश करते हैं। हाँ, दिल्ली के मुख्यमंत्री और उप जी हाँ मंत्री मनीष सिसोदिया ने क्या किया था, मनीष सिसोदिया को भी मामले में फंसाया गया। कई अन्य ऐसे ही बीजेपी के इशारों पर एजेंसियां काम कर रही हैं जो लोगों को फंसाने के लिए काम कर रही हैं और लोगों को एजेंसियों के धमका धमकी से डराया जा रहा है कि एजेंसियों के पीछे डाल आपको फंसा दिया जाएगा। लेकिन हम इससे डरने वाले थोड़ी हैं, हम तो लड़ाई लड़ने वाले योद्धा हैं और लड़ेंगे। हमें लड़ाई लड़ने के लिए बनाया गया है और हम अपनी लड़ाई को बखूबी बेहतर ढंग से लड़ेंगे।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त लालू प्रसाद यादव को लेकर के। लालू प्रसाद यादव की नातिन हुई है और ऐसे में लालू प्रसाद यादव ने इस लक्ष्मी को लेकर के काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये हमारी लक्ष्मी है और लक्ष्मी को लेकर के वह काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि देखिए क्या है कि हमारे घर में लक्ष्मी का आगमन हुआ है। ये पहली मर्तबा था जब लालू प्रसाद यादव के किसी बेटे का बेटी या बेटा जो लालू प्रसाद यादव को दादा कह सकता था वो जन्म लिया है और ऐसे में लालू प्रसाद यादव काफ़ी खुश भी हैं। लालू प्रसाद यादव की वो खुश नसीबी वाली तस्वीरें आपने देखी जब तेज प्रताप यादव के शादी कर रहे थे और उस दौरान वह काफ़ी खुश नज़र आ रहे थे। उनको काफ़ी खुशी थी कि चलिए हम बिहार में एक आ, कुछ बड़ा कर पाएँ, लेकिन उसके साथ ही वह खुशी ज़्यादा दिन तक नहीं टिकी। तेज प्रताप यादव का डिवोर्स हो गया और उसके बाद में यह मामला लगातार चलता रहा। लेकिन अब लालू प्रसाद यादव के घर में आ, एक नातिन आई जिसके कारण आज लालू प्रसाद यादव दादा कहलाने लगे।